हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, एकदम भले चंगे खुशहाल। तो मैं neha सिंह हाजिर हूँ आज एक और नई डिश लेकर के। आज की डिश मैं बनाऊंगी आलू से, जो होगी बहुत ही टेस्टी, जिसे कहते हैं कि पौष्टिक भी होना चाहिए और स्वादिष्ट भी होना चाहिए। तो मैं आज उसी तरीके की डिश लेकर के आई हूँ। मैंने लिया है टमाटर लगभग दो, प्याज, लहसुन, इसमें है सौंफ, अजवाइन, हींग, इसमें है मिर्च, अदरक, लहसुन, प्याज और साथ में बेसन और उबले हुए आलू। हमने आलू को उबाल लिया है, अब हम इसे छील लेंगे। इसमें टमाटर थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा, इसलिए आप टमाटर दो से तीन ले लीजिए। हमने सारा आलू छील लिया है। अब हम बेसन को भूनेंगे। हमने डाला है एक चम्मच, बड़ा चम्मच तेल। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें बेसन डाल दूंगी और बेसन को बढ़िया सा भूनना है जब तक कि इसमें अच्छी सी खुशबू ना आने लगे भूनने की। जब बेसन भुन जाता है तो बहुत अच्छी खुशबू आती है, एकदम सौंधी सौंधी सी। तो बस इसका यही अंदाज़ा होता है कि जब हमारे बेसन में अच्छी सी खुशबू आने लगे तो समझिए कि हमारा बेसन भुन चुका है। इस तरीके से हमें चलाते हुए फ्लेम को सिम रखना है, क्योंकि अगर आप फ्लेम को तेज़ रखेंगे, हाई पर रखेंगे तो जल जाएगा। इसलिए बेसन जब भी भूनेंगे आप फ्लेम को सिम रखेंगे। ये देखिए बेसन ने कलर भी छोड़ना शुरू कर दिया है और मेरा बेसन भुन गया। अब मैं इसमें डाल दूंगी जो मैंने महीन चॉप की थी अदरक, लहसुन और प्याज। हमने इसमें एक छोटा प्याज लिया था, तीन से चार लहसुन लिए थे और इसमें मैंने डाल दिया सौंफ, अजवाइन, हींग। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी, थोड़ा सा चलाऊंगी इसको ऐसे भूनते हुए ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। और अब मैं इसमें डाल दूंगी नमक। ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है और हेल्दी तो होती ही होती है। अब सीज़न शुरू हो गया है, थोड़ी-थोड़ी गर्मियाँ भी पड़ने लगी हैं, तो हमें खाने में थोड़ा सा चेंजिंग लानी पड़ेगी। हमने लहसुन, मिर्च और प्याज इसे पेस्ट बना लिया है, चॉप कर लिया है महीन।
अब मैं इसे निकाल करके उसके बाद में टमाटर को भी पीस लूँगी, चॉप कर लूँगी अच्छे से। ग्राइंड करना है मुझे इसको। मेरी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है क्योंकि मैं सारा प्रोसेस ढंग से दिखाती हूँ ताकि जो ना बनाना जानता हो उसे भी समझ में आ जाए और उसका खाना जो है वो बिल्कुल सही बने। तो इसलिए मेरी वीडियो को पूरा देखा करिए। ये देखिए, मैंने टमाटर की ग्रेवी बना ली है, सॉरी पेस्ट बना लिया है। अब मैं आलू को अच्छे से मसल दूँगी। जिस तरह हम लोग आलू का पराठा बनाते हैं या आलू बोडा बनाते हैं तो आलू को मैश करते हैं अच्छे से ताकि कोई भी रोड़ी ना रह जाए। इसी तरीके से अब मैंने लिया है दो ब्रेड और मैं इस ब्रेड को भी अच्छे से मसल दूँगी इसमें। और जिस तरह हम आटे को गूँथते हैं, उसका डो बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही हमें गूँथना है ताकि हमारा जो ब्रेड है वो आलू में अच्छे से मिल जाए। बिल्कुल एकदम इस तरीके से तैयार होगा जैसे कि डो तैयार होता है। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूँगी, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला और मैं अब इसे अच्छे से मैश कर लूँगी सब कुछ मिला करके। बिल्कुल ये आटे की तरह ही हो जाएगा, जैसे कि हम रोटियों के लिए आटा बनाते हैं, इस तरीके से करना है। उसके बाद में हम कटोरी जैसी छोटी छोटी बनाएँगे और जो हमने बेसन का भरावन बना तैयार किया है, इसे भर करके एकदम गोल गोल बना लेंगे लड्डू की तरह। इस तरीके से रखेंगे और फिर हम धीरे से हाथ में इसको घुमा देंगे। अब हमने तेल गरम करने के लिए रखा है और ये जो मैंने तैयार किया है इसे मैं तल लूँगी। आप चाहें तो इसे तलने के बाद में स्नैक्स के रूप में भी खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगता है ऐसे भी खाने में। बढ़िया सी चटनी लीजिए, टमाटो की या फिर चिली की या फिर आप धनिया की हरी चटनी बनाइए और उसके साथ में खाइए, बहुत अच्छी लगती है। और सब्ज़ी तो इसकी बहुत अच्छी बनती ही बनती है। आप मलाई कोफ्ता खाना भूल जाएँगे अगर इस तरीके से इस सब्ज़ी को बनाएँगे तो।
हमें इसे अच्छे से पकाना है। फ्लेम को मीडियम रखना है। इस तरीके से हमें डालते जाना है। ये हमारा पक चुका है, एकदम तैयार है। देखिए कितने बड़े बड़े फूल करके हो गए कितने अच्छे से। ये ऐसे खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, क्योंकि जब आप बाइट लेते हो तो इसमें जो हमने भरा है बेसन, प्याज वगैरह सब, वो बहुत अच्छा टेस्ट देता है। और सब्ज़ी में भी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इस तरीके से हम अपना सारे पकौड़े बना लेंगे। ये देखिए, ये आप चाहे इसको नाश्ते में खाइए या फिर आप इसे सब्ज़ी बनाकर खा लीजिए। अब हमने सारा निकाल लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी जो तेल एक्स्ट्रा है उसे निकाल देंगे थोड़ा सा, क्योंकि अब हमारे पकौड़े तो तले हुए हैं। बस हमें ग्रेवी के लिए तैयार करना है तो हमें उतना ही ऑयल लेना है जितना कि हमें ज़रूरत हो, क्योंकि मैं ज़्यादा ऑयल खाना ना तो पसंद करती हूँ, ना रिकमेंड करती हूँ कि ज़्यादा चा खाया जाए। अब मैं जीरा डाल दूँगी लगभग एक चम्मच। जीरा मेरा ब्राउन हो चुका है तो मैंने जो प्याज, लहसुन, अदरक वगैरह रखा था चॉप करके उसे डाल दूँगी। महीन ही चॉप करिएगा, इस बात का ध्यान रखिए। अब मैं साथ में मसाले भी डाल दूँगी। हल्दी, धनिया, गरम मसाला और टमाटर को भी मैं जो मैंने चॉप किया था, पेस्ट बनाया था, उसे डाल दूँगी। और इसे मैं पकाऊँगी लगभग दो से तीन मिनट। तो ये हमारा टमाटर अच्छे से पक जाए और हमारे मसाले भी तो हमें इसको कम से कम तीन मिनट पकाना ही पकाना है। थोड़ा सा टाइम लगता है इसको बनाने में, लेकिन जब सब्ज़ी तैयार होती है तो बहुत टेस्टी बनती है।
मैं वीडियो को ज़्यादा एडिट नहीं करती। मैं चाहती हूँ कि मैं इस तरीके से बनाऊँ कि जो भी मेरी वीडियो देख करके बनाना पसंद करे, वो एकदम सही परफेक्ट बनाए। लगभग दो मिनट हो चुके हैं, अब मैं इसमें नमक डाल दूँगी जितना कि मुझे सब्ज़ी में ज़रूरत है, क्योंकि पकौड़े में मेरे ऑलरेडी नमक है। हमारा मसाला देखिए तेल छोड़ चुका है, तो अब मैं पानी डाल दूँगी इसमें। इस तरीके से हमें पानी डालना है ताकि हमारी ग्रेवी सही से तैयार हो। अब मैं इसमें डाल दूँगी चुकंदर, थोड़ा सा पाउडर जो मैं बना करके रखती हूँ, इसमें लगभग इतना सा बस इतना डालना है। और इसका कलर अभी देखिएगा, कमाल का कलर होता है। अब ये सोचिए, ये सब्ज़ी मेरी बिल्कुल पौष्टिकता से भरपूर है। और कलर देखिए, मुझे कोई भी फूड कलर मिलाने की इसमें ज़रूरत नहीं है। ना मैं लाल मिर्च मिलाती हूँ, ना मैं कश्मीरी मिर्च मिलाती हूँ, लेकिन देखिए कश्मीरी मिर्च मिलाने से भी बढ़िया कलर आता है। आपका एक चुटकी से डेढ़ चुटकी सिर्फ डालने में, तो फिर हम क्यों कोई और ऐसी चीज़ यूज़ करें जो हमारे सेहत को नुकसान पहुंचाए। अब मैं इसका पानी डाल दूँगी और जितना कि मुझे ग्रेवी चाहिए, क्योंकि ये अभी पकौड़े जो हैं ग्रेवी को सोख लेंगे और ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। ये देखिए हमारा पानी जो था, जो हमारी ग्रेवी थी, पक चुकी है। अब मैं पकौड़े सारे इसमें डाल दूँगी, क्योंकि अगर आप कच्चे पानी में पकौड़े डाल देंगे तो उसका स्वाद ख़राब हो जाएगा और सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी, क्योंकि पकौड़े तुरंत फूल जाते हैं उसमें जा कर के, और अगर आप ज़्यादा पकाएंगे तो ये टूट जाएंगे। इस तरीके से इस सब्ज़ी को बनाना है, धीरे धीरे से डाल देना है और अब इसे कम से कम दो मिनट पकने देना है। आप चाहें तो इसे ढककर पका सकते हैं या फिर खुले ही पकाइए। देखिए सब्ज़ी हमारी बिल्कुल पककर तैयार हो गई है। मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ। अब मैं डालूँगी इसमें थोड़ी सी, लगभग एक से डेढ़ चम्मच कसूरी मेथी।
लीजिए, हमारी सब्ज़ी तैयार है, एकदम ज़बरदस्त, पौष्टिकता से भरपूर और स्वाद से भी भरपूर। हमने ढक दिया था ताकि इसका अच्छे से कसूरी मेथी की महक पूरी सब्ज़ी में फैल जाए। ये देखिए, आप देख रहे हैं, सब्ज़ी का कलर देखिए, सब्ज़ी देखिए, ये बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और बना करके कमेंट ज़रूर करके बताएँ कि कैसी बनी थी। Thank you.